ज्योतिष शास्त्र जो है वो हाथ की लकीरों और कुंडली में बैठे ग्रह नक्षत्रों को पढ़ने का विज्ञान है। ये हमें अंधकार से प्रकाश की ओर लेके आता है। ये हमारे आने वाले फ्यूचर के बारे में तो बताता ही है, उसी के साथ में हमारे पूर्व जन्म संस्कार, हमारे कर्म, कर्मों का फल, हम क्यों हैं, हम किस लिए हैं, ये बताया जाता है। ज्योतिष नेत्र का काम करता है। जैसे आप अपनी आंखों से देखते हो, वैसे ही ज्योतिष आपको आने वाले समय के बारे में दृष्टि देता है। वेदों में जो है ज्योतिष शास्त्र को नेत्र का स्थान प्राप्त है। जैसे आपके नेत्र देखते हैं, वैसे ही ज्योतिष आने वाले समय को देखता है, आपके प्रेजेंट टाइम को देखता है। आपके भाव, आपकी एनर्जी, आपका अस्तित्व, ये सब ज्योतिष के द्वारा देखा जाता है। जैसे आपका, आपके नेत्र जो हैं वो बताते हैं कि आगे गड्ढा है, सांप है या कोई और आपदा है, आगे कोई और दुर्घटना हो सकती है या दुर्घटना हो रही है, ठीक है। बचाव करना ना करना आपका काम होता है। ज्योतिष वैसे ही आपको आने वाले समय के बारे में दृष्टि देता है। ज्योतिष शास्त्र जो है वो आपको आने वाले समय के बारे में सचेत तो करता ही है, परंतु उसके साथ-साथ आपकी बुद्धि और ज्ञान का विकास भी करता है। अब मैं इस बारे में बात क्यों कर रहा हूं? हीलर हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, लोग हमसे बात करते हैं, डिस्कस करते हैं अपनी लाइफ के बारे में। अब एक बहुत प्रश्न जो है इस समय में बहुत ट्रेंडिंग है, ऐसे बोल लीजिए, वो है कि दसवीं और बारहवीं के एग्जाम आ रहे हैं, ठीक है। अब बारहवीं हर साल नया जो एक <clears throat> फ्यूचर है हमारे इंडिया का, वो निकल के बारहवीं के बाद निकलता है और अपना फ्यूचर बनाने के लिए, देश के विकास के लिए, अपने विकास के लिए, सोसाइटी के लिए एक अपना योगदान देता है। अब बहुत सारे प्रश्न हमें इस सिलसिले में आते हैं कि क्या, कैसे, क्या होगा, बच्चा पास होगा कि नहीं होगा, ये होगा कि नहीं होगा, वो होगा कि नहीं होगा। परंतु एक बहुत विषय जो है वो बहुत मार्मिक भी है और अछूता भी है। अछूता नहीं कहूंगा, पर वो हमारी सोसाइटी का एक पैटर्न बन गया हुआ है कि बारहवीं अगर कर ली है तो बहुत सारी जगह पे ये है कि अगर कोई बिजनेसमैन फैमिली है तो वो ये सोचती है कि बस कर ली बारहवीं, बैठ जा अपने व्यापार पे, ठीक। या फिर कोई जॉब कर रहे हैं तो वो कहते हैं चलो पीएमटी की तैयारी करो, टी pmt की तैयारी करो, पीईटी की तैयारी करो, ठीक है। इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्स जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं, यूपीएससी है, अब यूपीएससी का तो हाल आप देख ही रहे हो, ठीक है, आप सुन ही रहे हो क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, कितना प्रेशर है बच्चों पे। माँ बाप अपना प्रेशर बच्चों पे डालते हैं और बच्चे को रास्ता पता नहीं होता। अब आजकल तो चलो करियर काउंसलिंग वगैरह सब कुछ हो गया है, काफ़ी चीज़ें हैं जो इंस्टीट्यूट में प्लेसमेंट ही पहले हो जाती है, बच्चे ने जिस फील्ड में जाना होता है उस तरह का उसका रास्ता अपने आप बनना शुरू होता है। परंतु ट्रेडिशनली अगर हम देखें तो बच्चे पे बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है इस चीज़ का, और केवल बच्चे पे ही नहीं होता, <laughs> प्रेशर माँ बाप पे भी होता है। सोसाइटी का प्रेशर है, वो शर्मा जी का लड़का इतना पढ़ गया, तू नहीं कर सका, हाँ वो तू म्यूज़िक में बैठा है, तू इंजीनियरिंग में जा, ठीक है, अरे तू इंजीनियरिंग में क्यों जा रहा है, तू डॉक्टर बन, डॉक्टर मत बन, तू गवर्नमेंट जॉब ट्राई कर, है ना, तू डीसी बन जा, ठीक है, तू इस तरह से किसी हाई पोस्ट पे चला जा। तो ये बहुत माँ बाप पे भी प्रेशर है और बच्चों पे भी प्रेशर है। देखिए सबसे बड़ी बात, प्रेशर तो है ही, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है, और सोसाइटी का प्रेशर और बहुत सारे प्रेशर्स हम पे होते हैं, being a father being a mother, है ना, और सब चीजें। ज्योतिष इसमें कैसे हेल्प कर सकता है, आपको इस प्रेशर से कैसे रिलीफ दे सकता है, कैसे आपको आपके बच्चे को बेटर फ्यूचर दे सकता है, कैसे आप उस पर गर्वान्वित हों, ऐसी स्थिति उत्पन्न कर सकता है। हर बच्चे की अपनी अपनी एनर्जी है। पहली बात, शर्मा जी ने, शर्मा जी के लड़के, ये मतलब कॉमन वो है, इसको कास्ट में मत लेके जाइएगा, माफ कीजिएगा, कि फलां के बच्चे ने ये कर लिया, तेरे से तो ये भी नहीं हुआ, है ना, अब फलां के बच्चे ने तो ये कर लिया, तेरे से तो ये भी नहीं हो रहा, तू भी करके दिखा, अगर वो उसने इतने मार्क्स लिए हैं तू भी लेके दिखा, तो अगर वो उस फील्ड में जा रहा है। देखिए हर बच्चे की अपनी अपनी एनर्जी है, उसके अपने अपने ग्रह दशा है, उसके अपने अपने पूर्व जन्म संस्कार हैं, उसकी अपनी अपनी जो है अस्तित्व का सब अनकॉन्शियस स्टेट का अपना अपना ट्रैवल है, हर सोल का अपना ट्रैवल है, वही कर्मों से भी संबंध रखता है। अगर हम अपने बच्चे को ज्योतिष के द्वारा, उस ज्योतिष हमें ये बताता है कि उसके लिए कौन सी फील्ड जो है वो अप्रोप्रिएट रहेंगी, उसकी एनर्जी कैसी है, ठीक है, और वो किस एनर्जी के द्वारा अपने आप को रास्ता बनाएगा। जैसे आप बहुत सारे ज्योतिषी होते हैं, जैसे मैं अपनी बात करता हूं तो मेरे परिवार में ज्योतिष का कोई लेना देना नहीं था, परंतु जब मैं तीन साल का था तो एक ज्योतिषी, क्योंकि मेरे बचपन में क्या हुआ था, मेरी आंख में चोट लग गई थी बचपन में ही, जन्म के समय आंख में चोट लगी, तो डॉक्टर को दिखाया, सब हो गया, ऑपरेशन करवाना था, तो उन्होंने बोला कि आप ऑपरेशन मत करवाइए अभी, परंतु क्योंकि बच्चे के साथ दिक्कत होती है तो माँ बाप भी परेशान होते हैं, उन्होंने करवाया, वो चीज़ नहीं फलीभूत हुई।
मुझे फिर करवाना पड़ा। तो इसलिए उसी तरह से उस, उन्होंने ये बात बोली थी, मेरे पिताजी का आयरन का काम था, अब वो चाहते थे कि मैं बिजनेस टाइकून बनूं, ठीक है, पर उन्होंने ये कहा कि जो ज्योतिषी थे कि ये इस दिन तक ज्योतिषी बन जाएगा। अब ये बहुत बड़ी बात थी। तो इसलिए ये मैं बता रहा हूं, ये हर एक घर की कहानी है, हर एक घर की कहानी है। बच्चे का इंटरेस्ट जिस तरफ है, जिस तरफ उसकी ऊर्जा है, जिस तरह सपोज है तो उसका शुक्र बलवान है, तो शुक्र बलवान है तो उसी प्रकार के कर्म में वो जाएगा। बृहस्पति बलवान है तो वो उसी प्रकार के कर्म में जाएगा। राहु है तो उसी प्रकार के कर्म में जाएगा। ग्रह नक्षत्र किस चंद्र किस नक्षत्र में है, उसका नेचर। अब चंद्र है जी केतु के नक्षत्र में, मघा नक्षत्र है, और मघा नक्षत्र वाले को आपने बोल दिया, मैं खुद मघा नक्षत्र वाला हूं, ठीक है, मघा नक्षत्र वाले को बोल दिया कि भैया तुम जॉब कर लो, नहीं कर पाएगा वो, उसके ईगो क्लैशेस रहेंगे। क्यों? क्योंकि मघा नक्षत्र का साइन क्या है? थ्रोन, सिंहासन, उसको सिंहासन चाहिए, ठीक है। इसी प्रकार से रोहिणी नक्षत्र है, किसी बच्चे का कोई और नक्षत्र है, तो ये सारी चीजें बहुत कंट्रीब्यूट करती हैं उस बच्चे के फ्यूचर में। अब सुसाइड्स की बात हो रही है, आज कितनी सुसाइड्स हो रही हैं कोटा में, तो सुसाइड का जो है वो थम ही नहीं रहा है, जो उसका प्रोसेस है जो चल रहा है, बच्चे इतने फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं। क्यों? अरे तुम्हें डीसी बनना है, और बच्चे को भी ऐसा बहुत सारा ना प्रलोभन दिया जाता है बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स के द्वारा। ये भी बात करेंगे इसके बारे में, बहुत जल्दी आपके पास वीडियो आने वाली है। तो पहली बात यह है कि हर बच्चे की अपनी ऊर्जा है। दूसरी बात यह है कि हर बच्चे के अपने नक्षत्र ग्रह हैं। और तीसरी बात यह है कि हम उसकी जो फ्लो ऑफ एनर्जी है उसके ऑपोजिट उसे धकेलते हैं तो वो उतना अच्छा नहीं कर पाता है, वो फ्रस्ट्रेट हो जाता है। और वही फ्रस्ट्रेशन, और इसके बाद क्या होता है पता है? इसके बाद ये होता है कि उसके कीमती साल जिंदगी के बर्बाद हो जाते हैं, क्या? और बर्बाद होने के बाद अंत में समझ आता है कि यार हम तेरी बात मान लेते तो अच्छे थे। तो मैं आप सबसे ये बात, ये विनती करना चाहता हूं, और सभी पेरेंट्स से, सभी अभिभावकों से, ठीक है, जो अपने, मैं ये नहीं कहता कि आप कंसर्न नहीं हैं, आप बहुत अच्छी बात है आप कंसर्न्ड हैं, परंतु हर बच्चे की अपनी अपनी ऊर्जा है, तो उस ऊर्जा को समझने के लिए कोई भी ज्योतिषी, मैं ये नहीं कहता कि आनंद हो, आनंद हो तो आपको गाइड करने के लिए हमेशा सुलभ ही है, उपलब्ध है, हमेशा I am always there, ठीक है, ऑन कंसल्टेशन बेसिस आप कभी भी आनंद हो से संपर्क कर सकते हैं। परंतु आपका कोई परिवार का ज्योतिषी, कोई बड़ा, कोई हर परिवार का अपना एक ज्योतिषी होता है, ठीक है, जो लोग ज्योतिष को नहीं जानते हैं वो भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी एस्ट्रोलॉजर से कहीं ना कहीं कनेक्टेड रहते हैं। किसी भी ऐसे व्यक्ति से जो आपको बेहतर गाइड कर सकता हो इस चीज के बारे में, आप ज़रूर संपर्क करें और अपने बच्चे की एनर्जी को ज़रूर समझें। और सिर्फ बच्चे को काउंसलिंग नहीं चाहिए होती है, माँ बाप को भी काउंसलिंग चाहिए होती है, क्योंकि वो एडमेंट होते हैं बहुत सारे केसेस में। बच्चे को एडमेंट, बच्चा बच्चा अपने माँ बाप को एडमेंट पाता है कि नहीं तुम तो यही करोगे। अगर आप ये समझ लें, क्योंकि आप उसका बुरा तो सोचते नहीं हैं, पेरेंट्स कभी बच्चे का बुरा नहीं सोचते हैं, पर आप उसकी फ्लो ऑफ एनर्जी को समझ लेंगे तो शायद आप उसे बेहतर गाइड कर पाओ। और अगर आप बेहतर, अब इंजीनियरिंग में ही देख लीजिए, कंप्यूटर साइंस है और बहुत सारी मैकेनिकल है, कितनी तरह की इंजीनियरिंग है। अब सपोज it आपने उसको चलो इंजीनियर ही बनाना था, आपको कम से कम इतना तो पता लगेगा कि वो आईटी प्रोफेशनल बन सकता है या वो मैकेनिकल इंजीनियर बन सकता है या सिविल इंजीनियर बन सकता है, है ना। तो आपको इतना तो पता लगेगा ना। तो एनर्जी ऑफ फ्लो बच्चे का जानकर कैसे जाने, पास के एस्ट्रोलॉजर कोई भी आपको जिस पे आपको यकीन हो उससे बात करें। आप अपने बच्चे की कुंडली दिखाएं, उसके ग्रह नक्षत्रों के अकॉर्डिंगली उसका करियर चूज करें, ताकि वो और ज़्यादा प्रफुल्लित होके आगे लाइफ में बढ़े, फ्रस्ट्रेट नहीं हो। ठीक है ना। हर बच्चे के लिए हर चीज़ नहीं बनी है, हर व्यक्ति के लिए भी हर चीज़ नहीं बनी है। अगर सपोज इट एक फादर है, वो बिजनेसमैन है, अब ज़रूरी नहीं है कि बच्चा आर्टिस्ट नहीं बन सकता, बन सकता है, क्यों नहीं बन सकता है। बच्चा इंजीनियर नहीं बन सकता, वो उस चीज़ का बिजनेस स्टार्ट कर सकता है। हर बच्चे के लिए अगर आप जॉब वाले हैं तो ज़रूरी थोड़ी है कि आपका बच्चा भी जॉब में जाएगा, वो अपना कुछ स्टार्टअप कर सकता है, ठीक है ना। जिस जो एजुकेशन आपने दी है उसी का स्टार्टअप कर सकता है। तो ये मैं कहना चाहता हूं कि पास के ज्योतिषी से संपर्क ज़रूर करें, और अगर आप चाहें तो आनंद हो भी आपके लिए उपलब्ध है।